हेलो एवरीवन, तो आज से हम स्टार्ट करें एग्रीकल्चर मॉडल पेपर 2020, जो कि याद रखना एग्रीकल्चर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे कि JET, ICAR, BHU, UPCATET या फिर किसी भी एग्जाम की क्यों ना तैयार कर रहे हो, सभी के लिए बेस्ट यूजफुल रहने वाला है। इसलिए इस सीरीज़ के किसी पार्ट को मिस नहीं करना और हर एक क्वेश्चन से आपको ये भी नॉलेज मिल जाएगी कि आपको कितना क्या पढ़ने की ज़रूरत है और आप कितना पढ़े हो। ठीक है, चलो आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आज कुछ नया सीख लेते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी एमिनो अम्ल गुणवत्तायुक्त प्रोटीन मक्का में अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। अर्थात याद रखना जो गुणवत्तायुक्त प्रोटीन होता है मक्का, तो उसमें सबसे ज़्यादा कौन सा एमिनो अम्ल पाया जाता है? तो याद रखना सबसे अधिक पाया जाता है लाइसिन एंड ट्रिप्टोफैन। लेकिन अगर आपसे यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे कम मात्रा में कौन सा पाया जाता है, तो वो होता है याद रखना ल्यूसिन एंड मिथियोनिन। याद रखना कि अगर बात की जाए कमी की, तो कमी पाई जाती है ल्यूसिन एंड मिथियोनिन की, और अगर बात की जाए सबसे अधिक मात्रा में, तो सबसे अधिक मात्रा में पाए जाते हैं लाइसिन एंड ट्रिप्टोफैन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि पीली क्रांति किससे संबंधित है? आपको पता ही होगा, एक नॉर्मल क्वेश्चन है कि येलो रिवोल्यूशन संबंधित होती है ऑयल सीड प्रोडक्शन से, अर्थात तिलहनी फसलों के उत्पादन से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से समझना कि अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि दो हेक्टेयर गन्ने की फसल के लिए तीन आंख वाले कितने सेट्स की आवश्यकता होगी। याद रखना यहाँ पर आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है दो हेक्टेयर के लिए और कितने आंख वाले हैं आपके पास सेट्स, तीन आंख वाले हैं। तो यार हाँ, अगर बात की जाए एक हेक्टेयर के लिए तीन आंख वाले की, तो उसके लिए आवश्यकता होती है तीस से चालीस हज़ार सेट्स की। याद रखना कि अगर पूछा जाए एक हेक्टेयर के लिए तीन आंख वाले जो सेट्स होते हैं उनकी आवश्यकता पड़ती है तीस से चालीस हज़ार। लेकिन यहाँ पर आपसे पूछा गया दो हेक्टेयर के लिए, तो दो हेक्टेयर के लिए होती है सत्तर से अस्सी हज़ार। अर्थात राइट आंसर कौन सा है, सत्तर हज़ार से अस्सी हज़ार सेट्स की आवश्यकता हो गई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि बीकानेरी नरमा जो कि यार एक बीटी कपास की किस्म होती है, तो ये कहाँ से निकाली गई है, अर्थात कहाँ से डेवलप की गई है, तो इसे डेवलप किया गया है यूएस धारवाड़ से। यार हाँ, बीकानेरी नरमा जो कि बीटी कॉटन की एक किस्म होती है, तो इसे निकाला गया था यूएस धारवाड़ से। वो धारवाड़ की अगर बात करते हैं, धारवाड़ भारत में कहाँ स्थित है यार, हाँ कर्नाटक में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि शाकनाशी जो कि हार रखना एक हर्बिसाइड होता है कार्फेंट्राजोन, तो किस फसल में खरपतवार हेतु नियंत्रित किया जाता है? तो यार रखना यानी खरपतवार को नियंत्रित करने के लिए कार्फेंट्राजोल का प्रयोग किस क्रॉप में अप्लाई करते हैं, तो इसका प्रयोग किया जाता है यार हाँ गेहूं फसल में। याद रखना कार्फेंट्राजोल का प्रयोग किस में किया जाता है, गेहूं फसल में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि अजमेर राजस्थान की किस कृषि जलवायु खंड में आता है। अब यार हाँ यहाँ पर पूछा गया है कृषि जलवायु खंड, तो अजमेर आता है यार हाँ जी, यानी सेंटर में स्थित होता है पूर्वी साइड। तो याद रखना अगर बात की जाए उसकी तो अर्ध शुष्क पूर्वी मैदान। याद रखना अजमेर कौन से क्षेत्र में आता है, अर्ध शुष्क पूर्वी मैदान में आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं फसल में सिंचाई के क्षेत्रफल व दी गई पानी की मात्रा के अनुपात को कहते हैं। याद रखना यहाँ पर पूछा गया है, इसको डायरेक्ट आप ये फॉर्मूला किसका होता है, वाटर रिक्वायरमेंट का होता है। किसका होता है ये फॉर्मूला, याद रखना डब्ल्यू आर अर्थात वाटर रिक्वायरमेंट का होता है। अर्थात यार किसी फसल की जल मांग किससे ज्ञात की जाती है, तो यार अगर बात की जाए किसी जलमांग की तो जलमांग ज्ञात की जाती है ड्यूटी के द्वारा। किससे ज्ञात की जाती है जलमांग याद रखना? ड्यूटी के द्वारा। लेकिन अगर आपसे यहाँ पर यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो जलमांग होती है ये कितनी गहराई तक दी जाती है, यार हाँ जो सिंचाई दी जाती है इसकी अगर आपको गहराई ज्ञात करनी हो, ठीक है, डेप्थ या गहराई को अगर पूछा जाता तो उसके लिए राइट आंसर कौन सा होता है यार हाँ डेल्टा। अगर बात की जाए यार खां गहराई की तो उसका राइट आंसर होता है डेल्टा। लेकिन यहाँ पर आपसे पूछा गया है वाटर रिक्वायरमेंट, तो वाटर रिक्वायरमेंट ज्ञात की जाती है ड्यूटी में। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आपको करना है वीडियो को एक लाइक, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को लीजिए सब्सक्राइब और पास के बेल आइकन को जरूर दबा देना, जिससे जब भी हमारे कोई नई वीडियो अपलोड की जाए तो उसका नोटिस सबसे पहले आपको मिले। क्वेश्चन में बात करते हैं कि गेहूं में शाकनाशी मेटसल्फ्यूरान, यार हाँ कौन सी शाकनाशी का प्रयोग कर रहे हैं, मेटसल्फ्यूरान का, तो इसकी उपयोग दर क्या होती है, अर्थात इसकी रेट कितनी रखी जाती है, तो इसकी रेट रखी जाती है यार चार ग्राम प्रति हेक्टेयर। कितनी रखी जाए, केवल और केवल चार ग्राम प्रति हेक्टेयर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं जो कि यार एक कॉमन वेराइटी है, किसकी होती है, आई सी पी एल। कौन सी वेराइटी यार, I C P L eighty seven, ये किसकी किस्म होती है, तो ये होती है अरहर की, अर्थात आई सी पी एच आठ तो आपने सुना ही होगा नाम, तो उसी से रिलेटेड याद रखना, इसे रखना किसकी किस्म होती है, अरहर की किस्म होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि अपवहन संग्रहण। अब यार इसे ड्रेनेज भी बोला जाता है, तो जो ड्रेनेज होता है तो इन इलाकों में तालाब खोदकर तालाब कर तरीके से किया जा सकता है। अर्थात यार हाँ कौन से ऐसे क्षेत्र है जहाँ पर ड्रेनेज से होने वाली जो पानी की समस्या है उनको तालाब खोदकर रोका जा सकता है, तो वो होते हैं यार का मैदानी क्षेत्र। अर्थात यार ना कि जो मैदानी क्षेत्र में ड्रेनेज की समस्या आती है तो उन्हें क्या किया जाता है, तालाब खोद दिए जाते हैं, जिससे क्या होता है पानी एकत्रित हो जाएगा, जिसका नेक्स्ट सीजन में उनका आसानी से प्रयोग किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि सीमांत पट्टी। अब आपने पता ही होगा याद रखना कि स्ट्रिप मेथड होता है, याद रखना स्ट्रिप जो मेथड होता है तो उसके ये बारे में यहाँ पर क्वेश्चन है कि सीमांत पट्टी सिंचाई विधि में मध्यम बलुई मृदा हेतु सुरक्षित भूमि ढाल, अर्थात यार यहाँ पर पूछा गया आपसे स्लोप, तो यानी स्लोप कितना रखा जाएगा बलुई मृदा में, तो इसके लिए रखा जाता है यार जीरो पॉइंट ट्वेंटी से जीरो पॉइंट फोर्टी परसेंट। यार रखना अगर बात की जाए स्लोप की तो ये हमेशा परसेंटेज में याद करते हैं, याद रखना कि जितना भी जो आएगा स्लोप ये आएगा परसेंटेज में, अर्थात याद रखना जो बलुई मृदा होती है तो इसके लिए कितना रखा जाएगा जीरो पॉइंट ट्वेंटी से जीरो पॉइंट फोर्टी परसेंट स्लोप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं कि पूरक परागण, याद रखना पूरक परागण किसमें सिफारिश किया जाता है, तो ये सिफारिश किया जाता है सूरजमुखी में। किसमें किया जाता है पूरक परागण सिफारिश, सूरजमुखी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि धान की खेती हेतु कुल क्षेत्रफल का कितना क्षेत्र नर्सरी हेतु चाहिए, अर्थात यार हाँ कितना रिक्वायरमेंट होती है नर्सरी के लिए, अगर मान ली एक बाई टेन कितनी आवश्यकता होती है यार एक हेक्टेयर के लिए केवल दस परसेंट है, तो राइट आंसर दस परसेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि निम्न में से राइजोबियम की कौन सी प्रजाति धीमी विकास किस्मों के अंतर्गत आती है, तो कौन सी होती है यार जिसका स्लो ग्रोथ से रेट होता है तो वो होता है यार हाँ राइजोबियम लुपिनी। सबसे यानी कम ग्रोथ करती है राइजोबियम ल्यूपिनी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि शाकनाशी पैराक्वाट किसमें अमरबेल खरपतवार नियंत्रण हेतु सिफारिश की जाती है। तो अगर आपको ये पता होगा कि अमरबेल सबसे पहले तो किसमें लगता है ये पता होना चाहिए। तो जो अमरबेल होता है ये खरपतवार लगता है मुख्यतः रेंजका में, इसलिए यार हाँ जो यानी अमरबेल होती है इसको कंट्रोल करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, पैराक्वाट का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि इसबगोल की बीज दर क्या होती है। तो याद रखना कि जो इसबगोल की बीज दर होती है ये होती है छः से आठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। कितनी होती है इसबगोल की सीड रेट? छः से आठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा तत्व राइजोबियम द्वारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण में मोलिब्डेनम का आंशिक स्थापन कर सकता है। अब याद रखना कि जो मोलिब्डेनम आवश्यक होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए, तो याद रखना जो मोलिब्डेनम है इसका प्रतिस्थापन किया जाता है वेनेडियम के द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है? मोलिब्डेनम का प्रतिस्थापन वेनेडियम के द्वारा किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि भारत अपनी यूरिया आवश्यकता का कितना प्रतिशत स्वदेशी उत्पादन से पूरा करता है। अर्थात याद रखना यूरिया का जितना प्रयोग किया जाता है उसका कितना प्रतिशत हिस्सा भारत में प्रोडक्शन लिया जाता है अर्थात उत्पादन किया जाता है, तो वो लिया जाता है यार रखना एटी फाइव परसेंट। कितना लिया जाता है? Eighty five percent. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि कौन सा वृद्धि नियामक कोशिका लंबाई बढ़ाने को उत्प्रेरित करता है। अर्थात याद रखना कौन सा ऐसा हार्मोन है या कौन सा ऐसा वृद्धि नियामक है जो कि कोशिका लंबाई को बढ़ाने में सहायक होता है, तो वो होता है ऑक्सिन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि वह जैव उर्वरक अर्थात वह बायो फर्टिलाइजर जिसका संवर्धन न तो जीवित मूल से किया जाता है न ही मानक सूक्ष्म जैविक की तकनीकों द्वारा एगार पर किया जाता है, तो वो कौन सा होता है यार रखना वैम होता है, जिसको याद रखना न तो जीवित मूल से प्राप्त किया जाता है नहीं याद रखना एगार प्लेट से पृथक किया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि निम्न में से कौन सी फसल अपेक्षाकृत रूप से क्षारीय पानी के प्रति अधिक संवेदनशील होती है। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में बात की थी कि अगर बात की जाए यार का सेलाइन कंडीशन के लिए तो उसके प्रति सहनशील होती है जो किस्में, कौन सी होती है यार का जो। ठीक है, अगर बात की जाए सेलाइनिटी की तो होती है जो किस्में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि सुनहरा धान नामक विटामिन ए के अग्रगामी के उत्पादन हेतु नामित किया जाता है। अगर आपने ध्यान से सुना होगा कि हमने पिछली वीडियो में बात की थी कि जो गोल्डन राइस होता है, याद रखना कि जो गोल्डन राइस होता है इसमें सर्वाधिक तो पाया जाता है विटामिन ए, लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है जैसे कि इसी क्वेश्चन में पूछा गया है कि विटामिन ए में कौन सा कंटेंट सबसे ज़्यादा पाया जाता है, तो वो पाया जाता है यार हाँ बीटा कैरोटीन। कौन सा होता है? बीटा कैरोटीन सबसे ज़्यादा पाया जाता है गोल्डन राइस में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि भारतवर्ष के किस राज्य में भारत यानी जो बाजरा है तो इसकी उत्पादकता, याद रखना यहाँ पर उत्पादन नहीं पूछा गया बल्कि यहाँ पर प्रोडक्टिविटी पूछी गई है। क्या पूछा गया है यहाँ पर? प्रोडक्टिविटी पूछी गई है, तो वो होती है यार रखना सबसे ज़्यादा होती है हरियाणा की। याद रखना कि भारतवर्ष में किस राज्य में की बाजरा की उत्पादकता सबसे ज़्यादा होती है तो वो होती है हरियाणा की। और अगर आपसे यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि बाजरा का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ लिया जाता है तो इसका उत्पादन लिया जाता है राजस्थान में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि दुनिया भर में चौबीस उपग्रह के नक्षत्र गठित रेडियो नेविगेशन प्रणाली को कहते हैं। तो यार ये जो रेडियो नेविगेशन प्रणाली होती है इसे बोला जाता है जीपीएस। क्या होता है? जीपीएस लोकेशन होती है। अब इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है कि जीपीएस की फुल फॉर्म क्या होती है।
ठीक है, याद रखना कि जो जीपीएस की अगर आपसे कोई फुल फॉर्म पूछ लेता है, एक जनरल नॉलेज के लिए भी आपको पता होना चाहिए, तो इसकी फुल फॉर्म होती है रखना ग्लोबल पोजिशनल सिस्टम। क्या होता है? ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि मध्यम अवधि की मौसमी भविष्यवाणी अर्थात यार रखना जो यानी फोरकास्टिंग की जाती है कितने दिनों के लिए की जाती है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है मिड टर्म के लिए। यहाँ एक होती है शॉर्ट टर्म, एक होती है मिड टर्म, एक होती है लॉन्ग टर्म। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया कि जो मिड टर्म होती है तो इसके लिए जो भविष्यवाणी की जाती है अर्थात फोरकास्टिंग की जाती है वो कितने दिनों के लिए की जाती है। तो यार अगर बात की जाए मिड टर्म के लिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं यार शॉर्ट टर्म। तो शॉर्ट टर्म में एक से तीन दिन के लिए की जाती है। मिड की बात करते हैं तीन से दस दिन के लिए की जाती है। और यार हाँ अगर बात की जाए लॉन्ग टाइम की तो वो होती है दस दिन से ऊपर। ठीक है, इससे कि आपका क्वेश्चन क्लियर हुआ कि अगर बात की जाए मिड टर्म के लिए तो मिड टर्म के लिए की जाती है तीन से दस दिन पहले फोरकास्टिंग। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन को थोड़ा छोड़ दीजिए, अलग थोड़ा सा हटके है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि निम्न में से किस फसल में कैल्शियम पोषक तत्व अधिक आवश्यक होता है, अर्थात अधिक आवश्यकता होती है वो होती है यार हाँ मूंगफली में, क्योंकि याद रखना कि जो मूंगफली में सीड बनते हैं तो उनके लिए आवश्यक होता है कैल्शियम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि डेपोक विधि द्वारा नर्सरी में धान के अंकुर कितने दिनों में रोपाई के लिए तैयार हो जाते हैं। यार रखना सबसे कम समय लेता है डेपोक मेथड। और डेपोक मेथड क्या होता है, नर्सरी में प्लांट तैयार करने का एक मेथड होता है जिसमें यार रखना ग्यारह से चौदह दिन अर्थात ग्यारह से केवल तेरह दिन में या, या जो पौध होती है वो ट्रांसफ़र करने के लिए तैयार हो जाती है। क्या हो जाती है यार ग्यारह से तेरह दिन में पौधे नर्सरी से फील्ड में ट्रांसफ़र करने के लिए तैयार हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि गेहूं के अंकुरण हेतु इष्टतम तापक्रम होता है, अर्थात याद रखना जो ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है वो कितना रिक्वायरमेंट होता है, तो वो होता है यार बाईस से सॉरी बीस से बाईस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान। कितना होता है ऑप्टिमम टेम्परेचर? बीस से बाईस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि पानी के सांद्र बहाव से मृदा कणों की पृथकता व परिवहन को क्या बोला जाता है। तो यार हाँ ये होती है एक जो आपने पढ़ा होगा सोइल इरोजन, तो उसी का एक प्रकार होता है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है पानी के सांद्र, अर्थात ये पूछा गया है वाटर इरोजन के संबंधित, तो मृदा कणों की पृथकता और परिवहन को बोला जाता है यार रखना अवनालिका अपरदन। क्या बोला जाता है? अवनालिका अपरदन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि केओलिन के छिड़काव से पत्ती की सतह से वाष्पोत्सर्जन में कमी इसलिए आती है। अब यार यहाँ पर आपको पूछा गया है कि जो केओलिन होता है, सबसे पहले याद रखना अगर पूछा जाए केओलिन का प्रयोग क्यों किया जाता है, तो इसका प्रयोग कैसा है, जो रंध्र होते हैं उनको ढकने के लिए। सबसे पहले याद रखना ढकता है और ये क्या करता है, जो प्रकाश आता है सूर्य की जो किरणें आती है उनको रिफ्लेक्ट करता है। ठीक है, याद रखना जो यानी जो सूर्य की किरणें आती हैं उनको वापस रिफ्लेक्ट कर देता है, जिससे क्या होता है जो यानी पानी की हानि होती है वो कम हो जाती है। ठीक है, इसका यही मुख्य उद्देश्य है। तो आप ऑप्शन में देख सकते हैं प्रतिबिंबिन वृद्धि को, अर्थात यार क्या कर देता है, ये रिफ्लेक्ट कर देता है, जिससे कि जो रंध्र से पानी की लॉस होता है वो कम हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फसल, वृक्ष, चारागाह, पशुओं से मिलकर कृषि वानिकी प्रणाली क्या कहलाती है। आप डायरेक्ट इसे समझ लीजिए कि यहाँ पर पूछा गया है सबसे पहले फसल, तो फसल को बोला जाता है एग्री। ठीक है, याद रखना कि अगर बात की जाए फसल तो फसल को बोला जाता है एग्री। नेक्स्ट है वृक्ष, तो वृक्षों को बोला जाता है सिल्वीकल्चर अर्थात सिल्वी। ठीक है, नेक्स्ट है चारागाह, तो चारागाह और पशु याद रखना इन्हें बोला जाता है पाश्चरल। क्या बोला जाता है? एग्री सिल्वी पाश्चरल। याद रखना कि जिस खेती प्रणाली में याद रखना फसल, वृक्ष, चारागाह और पशुओं को एक साथ मिलकर जो खेती की जाती है उसे बोला जाता है एग्री सिल्वी पाश्चरल। क्या होता है वो मेथड याद रखना, एग्री सिल्वी पाश्चरल। ठीक है, क्वेश्चन के लिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं, कहाँ गया, सेंचोरियम इंटाइवस खरपतवार निम्न में से किस फसल से संबंधित है? तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि सेंचोरियम इंटाइवस खरपतवार होता क्या है। ठीक है, तो सबसे ये होता है कासनी का नाम। क्या होता है बॉटनिकल नेम यार का, कासनी का ही बॉटनिकल नेम क्या होता है, सेंचोरियम इंटाइवस होता है। और ये कासनी मुख्य खरपतवार होता है बरसीम का। किसका होता है? बरसीम का होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि पौधे में किण्वक प्रणाली को स्थिर करने में निम्न में से कौन सा तत्व महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो यार यहाँ पर पूछा गया है फंड जो फंगल एक्टिविटी होती है तो उनको कंट्रोल करने के लिए मुख्यतः फास्फोरस का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है यार का, फंगल एक्टिविटी को कंट्रोल करने के लिए फास्फोरस का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं। अब यहाँ पर अगर आपको करंट डाटा नहीं दे रखा है तो उसे आप छोड़ सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि अधिक मृत्तिका के कारण उच्च विस्तार के संकुचन होने से जिन मृदाओं की जुताई करना संभव नहीं है अर्थात मुश्किल होता है तो उन्हें वर्गीकृत किया जाता है या उन्हें किस श्रेणी में रखा गया है। तो यार हाँ क्वेश्चन को आप दोबारा से पढ़ लीजिए कि अधिक मृत्तिका के कारण उच्च विस्तार से संकुचन, यार हाँ संकुचन की क्रिया मुख्यतः यार हाँ काली कपास मृदाओं में की जाती है। किसमें होती है यार हाँ संकुचन की क्रिया काली कपास मृदाओं में होती है। क्योंकि आपने देखा ही होगा कि अगर मान लीजिए काली मृदा है तो उसमें हल्का भी यानी पानी पड़ने पर वो क्या होती है, दरारें पड़ जाती है अर्थात संकुचित हो जाती है। इसी कारण क्या करता है, उसमें जुताई करना मुश्किल हो जाता है, इसलिए उसे रखा गया है वर्टिसोल्स में। यार काली कपास मृदाओं को किसमें रखा गया है, वर्टिसोल्स में रखा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि मानचित्रण में पारगमन की पहली सीढ़ी क्या है। मान लीजिए आपको किसी क्षेत्र की मैपिंग तैयार करनी है तो उसके पहले यानी सबसे पहले आप क्या करोगे, तो सबसे पहले हम उस क्षेत्र का कच्चा चित्र तैयार करेंगे, अर्थात सेकंड आंसर राइट है कि इलाके का क्षेत्र मानचित्रण करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि ह्यूमस का नाइट्रोजन प्रतिशत करीब इतना होता है, अर्थात याद रखना कि जो ह्यूमस होता है तो इसमें नाइट्रोजन कितना पाया जाता है, तो इसमें नाइट्रोजन पाया जाता है पाँच से पाँच पॉइंट पाँच परसेंट। कितना होता है, पाँच से पाँच पॉइंट पाँच परसेंट के समथिंग नाइट्रोजन पाया जाता है ह्यूमस में। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हुआ। तो आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आपको करना है वीडियो को एक लाइक, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा करना है आपको शेयर, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को लीजिए सब्सक्राइब और पास के बेल आइकन को जरूर दबा देना, जिससे कि जब भी हमारे कोई नई वीडियो अपलोड की जाए तो वो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। ठीक है, मिलते हैं कोई नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से, जब तक जय हिंद, जय भारत, बाय बाय, टेक केयर।